की हमारी कहानी का उन्वान है भेड़िया और बकरी। दफ़ा का जिक्र है कि एक बकरी एक ऊंचे पहाड़ पर घास चर रही थी। तो फिर नीचे से एक भेड़िए की नज़र बकरी पर पड़ गई। तो फिर भेड़िए ने कहा कि बकरी तुम इतने ऊंचे पहाड़ पर क्यों चढ़ी हुई हो, अगर तुम्हारा पैर फिसल गया तो तुम नीचे गिर जाओगी। फिर बकरी ने उसकी बात ना सुनी और वो घास चरती रही और वो फिर बोला। फिर भेड़िया बोला कि तुम ऊपर इतनी सर्दी में घास क्यों चर रही हो और वहाँ छुपने की जगह भी नहीं है। फिर भी बकरी ने कुछ ना कहा और चुपचाप घास चरती रही। फिर भेड़िया ज़ोर से बोला कि ऊपर की घास की निस्बत से नीचे की घास बहुत मीठी है। बकरी ने बोला कि तुम्हें मेरी फ़िक्र क्यों है, तुम्हें अपने खाने की फ़िक्र है या मेरे खाने की फ़िक्र है। दोस्तों, हमें इस कहानी से ये सबक मिलता है कि हमें दूसरों की बातों में नहीं आना चाहिए।